विनोत पंकज मिश्रा and you are welcome in my YouTube channel पंकज इस्टिटूट आफ इंग्लिश तो यदि आप इस प्रकार के सेंटेंस की इंग्लिश सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज इसे सब्सक्राइब करिए बेल आइकोन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हो तो इनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंश सके आज जिन बाकियों की हम इंग्लिश बता रहे हैं वो इस प्रकार से हैं मुझे तुम्हारी इजादत लेने की जरूरत नहीं है अपनी सलाह अपने पास रखो इस मामले से दूर रहो तुम बेर्थ में मुझे बहस कर रहे हो मैं कभी गलत का साथ नहीं देता हूं मुझे तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है आप यहां किसका इंतजार कर रहे हैं बिल्कुल जैसी मेरी माँ बनाती है इसलिए मैंने निश्चे किया है अगर तुम चाहो मैं तुम्हें सब बता दूंगा तुम्हारा यहां कोई दोस्त नहीं है आप मेरे बारे में गलत न और आप उनसे बड़े होते हैं या आपको इजाज़त लेने की जरूरत नहीं होती है तो आप बोलते हैं मुझे तुम्हारी इजाज़त लेने की जरूरत नहीं है I don't need to take your permission इसके इंगले से बोलेंगे I don't need to take your permission I don't need to take your permission मुझे तुम्हारी इजाज़त लेने की जरूरत नहीं है Next sentence लिखा है अपनी सलाह अपने पास रखो Dear friends जब हम किसी से कोई सलाह नहीं मांगते हैं तब भी जो लोग होते हैं कुछ लोग हमको सलाह देने लगते हैं और ऐसे लोगों को हम बोलते हैं कि मुझे तुम्हारी सलाह की जरूरत नहीं है अपनी सलाह अपने पास रखो अपनी सलाह अपने पास रखो इसको इंग्लिस में बोलेंगे Keep your advice Keep your advice yourself Keep your advice yourself अपनी सलाह अपने पास रखो Next sentence लिखा है इस मामले से दूर रहो कभी कभी आपस बोलते हैं कि आप इस मामले में मत सुल जो ये आपका मामला नहीं है आप इस मामले से दूर रहो तो इस मामले से आप दूर रहो इसको इंग्लिस में बोलेंगे Keep your advice Stay away Stay away from This matter Stay away from this matter इस मामले से दूर रहो Next sentence लिखा है तुम ब्यारत में मुझसे बहाश कर रहे हो जब आदमी असलियत या reality नहीं जानता है तो बिना मतलब में जूटी बात को चिला करके बहस करके उसको सही करने की सिद्ध करता है तो यदी हम कहना चाहते है कि तुम मुझसे बहाश कर रहे हो बिना मतलब की बहाश है बैरत है तो आप कह सकते हैं कि तुम ब्यारत में मुझसे बहाश कर रहे हो इसको English में बोलेंगे You are arguing with me in vain B-A-I-N in vain का मतलब होता है ब्यार्थ में तो तुम मुझे ब्यार्थ में बहुत कर रहे हैं You are arguing with me in vain Next sentence लिखा हुआ है मैं कभी गलत का साथ नहीं देता यदि किसी वेक्ति ने कोई गलत किया है और आपके पास आता है कहता है भाई मैंने यसे गलत किया है मुझे मालूम है और क्या आप मेरे साथ हो तो आप बोलना चाहते हैं कि मैं कभी गलत का साथ नहीं देता हूँ इसको English में बोलेंगे I never support wrong I never support wrong I never support wrong मैं कभी गलत का साथ नहीं देता हूँ कई बार बोलते हैं इस प्रकार से गुस्ते में बोलते हैं लोग कि तुम जानते हो मैं कौन हूँ तो उन्हीं की language में हम जवाब देने के लिए बोलते हैं कि मुझे तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है मुझे तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है तो बोलेंगे I need not to know you या I don't need to know you इस प्रकार से मुझे तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है आप यहां किसका इंतजार कर रहे हैं यदि किसी ब्यक्ति से आप परजित हैं और कहीं पर खड़ा हुआ आपको दिखता है और आपको लगता है कि वो किसी का इंतजार कर रहा है और आप पूछना चाहते हैं कि आप यहां किसका इंतजार कर रहे हैं तो इसके इंगलिस में पुछेंगे Whom are you Whom are you Waiting Waiting Here Whom are you Waiting here Whom are you waiting here आप यहां किसका इंतिजार कर रहे हैं Next sentence लिखा हुआ है जे बिल्कुल जैसा मेरी मा बनाती है कभी कबार आप किसी होटल में रेस्टारेंड में या कहीं पे जाते हैं और वहां की चीज़े खाते हैं तो आपको वैसे ही लगता है जैसे आपकी मा ने वो बनाया हो आपके मुझे से निकल आता है कि बिल्कुल जैसे मेरी मा बनाती है यह तो बिल्कुल वैसे ही है my mother makes just like my mother makes जैसा मेरा जैसी मेरी माँ बनाती है बिल्कुल जैसा मेरी माँ बनाती है इसी लिए मैंने निश्चे किया लियर फ्रेंट बोलते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीर थी इसी लिए मैंने निश्चे किया कि मैं वहाँ पे नहीं जाऊंगा इसी लिए मैंने निश्चे किया तो इसको बोलते हैं इसी लिए मैंने निश्चे किया इस प्रकार से बोल देते हैं कई बार इस प्रकार के सेंटेंस बोलते हैं अगर तुम चाहो तो यहां रुख सकते हो अगर तुम जाना चाहो तो जा सकते हो अगर तुम चाहो तो मैं उसको बुला लूँ तो अगर तुम चाहो इसको इंगले से बोलते हैं If you like If you like अगर तुम चाहो If you like, then I will call him यदि तुम चाहो तो अगर तुम चाहो तो मैं उनको काल करूँ इस प्रकार से मैं तुम्हें सब बता दूँगा कई बार बोलते हैं कि तुम पहले घर पहुंचो मैं तुम्हें सब बता दूँगा या तुम मुझे काल करना मैं तुम्हें सब बता दूँगा तो मैं तुम्हें सब बता दूँगा इसको इंगलिस में बोलते हैं I will tell you everything मैं तुम्हें सब कुछ बता दूँगा नेक्स सेंटेंस लिखा है तुम्हारा यहां कोई दोस्त नहीं है कई बार बोलते हैं कि आपको यहां पर अच्छा नहीं लग रहा होगा क्योंकि यहां पर तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है तो बोलते हैं You have no friends You have no friends here आपका यहां कोई दोस्त नहीं है Dear friends, कई बार लोग आपके बाले में गलस सोचते हैं उनको reality पता चलती है तो हम उनसे कहते हैं कि आप मेरे बारे में गलत नहीं है तो आप या जब कभी भी उनको आप मेरे बारे में गलत नहीं है You are no या कभी कबार आप बोलते हैं कोई विक्ति आता है बोलता है मैंने आपको वहां पर देखा है साइद आप वहाँ पर teacher हैं क्या तो हम बोल सकते हैं कि आप मेरे बाले में गलत नहीं है यानि कि आप जो कह रहे हैं वो सही है तो बोलते हैं You are not wrong about me You are not wrong about me जब आप गलत नहीं होते हैं तो इस परकार से कहते हैं You are not wrong about me आप मेरे बाले में गलत नहीं हैं तो इस परकार के sentence हम अपनी daily life में conversation में और देखते सुनते और पढ़ते हैं तो dear friends है आप भी इन sentences को सीखना चाहते हैं तो इन sentences को बार बार पढ़िए बार बार सुनिए और बार बार लिखिए इनका यूज करके आप इन sentences को अपने daily life में यूज कर सकते हैं देखते हैं एक बार सुरू से लेके last तक मुझे तुम्हारी इजाज़त लेने की जयोत नहीं है अपनी सलाए अपने पास रखो इस मामले से दूर रहो तुम बेर्थ में मुझे से बहस कर रहे हो मैं कभी गलत का साथ नहीं देता I never support wrong मुझे तुम्हें जानने की जरुद नहीं है I need not to know you आप यहां किसका इंतजार कर रहे हो whom are you waiting here बिलकुल जैसे मेरी मा बनाती है just like my mother makes इसी लिए मैंने निश्चे किया है that's why I have decided अगर तुम चाहो if you like मैं तुम्हें सब बता दूँगा I will tell you everything तुम्हारे यहां कोई दोस्त नहीं है you have no friends here आप मेरे बारे में गलत नहीं है you are not wrong about me तुम्हें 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 सब बता दूँगा इस प्रकार के सेंटेंस हम लॉंग सेंटेंस भी प्रिपेर कर सकते हैं I hope dear friends कि आपको यह वीडियो लग्चे पसंद आया होगा यह सेंटेंस पसंद आया होगे यदि पसंद आया हो तो इन्हें जादा से जादा लाइक करिए शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए है तो प्रिज इससे सब्सक्राइब करिए बेल आइकोन को प्रेस करिए ताकि इस प्रिका के वीडियो आप तक पहुंच शके Thank you for watching